नमस्कार, मैं हूं संदीप अखिल और आप देख रहे हैं देसी टॉक। देसी टॉक में आज हमारे साथ हैं छत्तीसगढ़ प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष Mohan Markam जी। मरकाम जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका देसी टॉक में।
जी धन्यवाद।
बातों की शुरुआत करते हैं। Mohan Markam जी अपनी बेबाकी के लिए जाने जाते हैं और बहुत सरल सहज व्यक्ति हैं। कभी भी आप इनके घर आएं तो ये बगैर नाश्ता कराए आपको जाने नहीं देंगे। तो इतनी अच्छी मेहमान नवाजी भी जो है Mohan Markam जी करते हैं। आज हम जानेंगे उनके जीवन के वो अनछुए पहलू जिसे बहुत कम लोग जानते हैं। Mohan Markam जी, आपकी जीवन की शुरुआत, शुरुआती दौर की बात करें तो आपकी प्रारंभिक शिक्षा जो है वो कहाँ से हुई है?
मेरी प्रारंभिक शिक्षा गांव, मेरा पैतृक गांव टेड़मुंडा से हुई है। प्राथमिक शाला गांव के एक झोपड़ी नुमा स्कूल में प्राथमिक स्कूल की पढ़ाई हुई। मिडिल स्कूल की पढ़ाई गांव से सात किलोमीटर घनघोर जंगलों से होते हुए काटा गांव में हुई और हाई स्कूल और हायर सेकेंडरी स्कूल गांव से 22 किलोमीटर माकड़ी में हुई, जो विकासखंड मुख्यालय भी वहाँ हुई। और उस शिक्षा मैंने पोस्ट ग्रेजुएट कांकेर से ज्योग्राफी में एमए किया और लॉ की पढ़ाई जगदलपुर कॉलेज से हुई। तो इस ढंग से मेरी प्रारंभिक शिक्षा से लेकर कॉलेज की पढ़ाई हुई। मेरे माता पिता कृषक थे, कृषक परिवार में मेरा जन्म हुआ और वहीं से माता पिता अनपढ़ होते हुए मुझे पढ़ाना लिखाना चाहते थे। हम लोग पांच भाई और दो बहनों में मैं पांचवें नंबर का हूँ और मुझे हमेशा मेरे माता पिता ये कहते थे कि आप पढ़ लिख लोगे तो आगे बढ़ोगे। तो माता पिता का आशीर्वाद मुझे मिला और आगे बढ़ने की उनसे प्रेरणा मिली। उसी का परिणाम है आज पढ़ लिख कर इस मुकाम तक मैंने पहुंचा है। 1990 में मैं छात्र राजनीति से मैं आगे बढ़ा, छात्र संघ अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, कॉलेज में भी मैं उपाध्यक्ष रहा। 1990 में शहीद महेंद्र कर्मा जी के सानिध्य में आकर मैं कांग्रेस पार्टी से जुड़ने का मौका मिला। 2008 में पहली बार मुझे कांग्रेस पार्टी से टिकट मिला। 2008, 2013 और 2018 में लगातार तीन बार कोंडागांव विधानसभा से मुझे चुनाव लड़ने का मौका मिला।
बचपन में आप बनना क्या चाहते थे? हर व्यक्ति का एक सपना होता है कि मुझे ये बनना है, आपका क्या सपना था?
जब मैं कॉलेज में एनसीसी में लिया था, एनसीसी में सी सर्टिफिकेट पास हूँ और फिर रिपब्लिक डे, गणतंत्र दिवस परेड में भाग लिया था। जब मैं बचपन में जब कॉलेज में था तो मैं चाहता था कि पुलिस अधिकारी बनूं, मैं सेना में जाऊं, मेरी प्रायोरिटी थी। मगर जब 1990 में जब कांग्रेस पार्टी से जुड़ा था, छात्र संघ राजनीति से जुड़ा था, तो उस समय जो गांवों की ज्वलंत समस्याएं हैं उन समस्याओं का कैसे निराकरण हो, उसका एक ही रास्ता था कि एक जनप्रतिनिधि बनना। जनप्रतिनिधि बनने से उस क्षेत्र की समस्याओं को हम निराकरण कर सकते हैं। इसलिए मैं चार चार शासकीय अर्धशासकीय सेवाओं को मैंने छोड़ा। सबसे पहले 2000 में मुझे 1996 में शिक्षाकर्मी वर्ग दो की नौकरी लगी, फिर शिक्षाकर्मी एक की नौकरी लगी, एलआईसी डेवलपमेंट ऑफिसर की नौकरी लगी और एसबीआई में सीनियर एजेंसी मैनेजर की।
अच्छा।
चार चार शासकीय अर्धशासकीय नौकरियों को छोड़कर 2008 के चुनाव में मुझे कांग्रेस पार्टी ने टिकट दिया और वहां से राजनीतिक सफर की आगे बढ़ी। मगर उससे पहले मैं संगठन की पदों में भी रहा, एक ब्लॉक कांग्रेस की कमेटी के अध्यक्ष, बूथ अध्यक्ष, पीसीसी मेंबर, एआईसीसी मेंबर और आज प्रदेश कांग्रेस कमेटी की एक बड़ी जिम्मेदारी मिली। तो मैं हमेशा कांग्रेस पार्टी से जुड़ा रहा, टिकट मिले ना मिले, क्योंकि कोंडागांव विधानसभा है जो श्रद्धेय मानकूराम सोढ़ी जी और शंकर सोढ़ी जी का क्षेत्र है, वहां से एक निकलना, अक्सर राजनीति में कहा जाता है जो बरगद का पेड़ होता है तो वहां से छोटे पौधे को उगने नहीं दिया जाता, नहीं पनप पाते।
हम्म। नहीं, नहीं पनप पाते हैं। हाँ,
मगर मैं पार्टी के साथ जुड़ा रहा और हमेशा पार्टी के सिद्धांतों नीतियों के अनुसार काम करता रहा। उसी का परिणाम है कि हाईकमान ने, कांग्रेस पार्टी ने मुझे 2008 में पहली बार टिकट मिला, उसके बाद लगातार तीन बार से मुझे कांग्रेस पार्टी ने टिकट दिया।
बूथ से लेकर प्रदेशाध्यक्ष तक की यात्रा जो है उसे आप कैसे देखते हैं?
एक बड़ी चुनौती हम कह सकते हैं कि मगर मेरा हमेशा मानना रहता है, मैं गीता के सार पे विश्वास करता हूँ, कर्म करो फल की चिंता मत करो। मैंने ईमानदारी पूर्वक हमने काम करते रहे। 1990 से जब हम शहीद महेंद्र कर्मा जी के सानिध्य में आए तो कांग्रेस पार्टी के साथ हमेशा जुड़े रहे। उसी का परिणाम है कि हम निरा हम लोगों को निराश जरूर लगता था कि दो उन्नीस सौ तिरानबे, उन्नीस सौ अंठानबे, दो हज़ार तीन में जब हम टिकट मांगे तो तीन तीन बार टिकट मांगे मगर नहीं मिला। निराशा की दौर थी, फिर भी हम कभी निराश हुए नहीं, पार्टी के साथ जुड़े रहे। इसलिए पार्टी का जो भी आदेश निर्देश है उस पर हम लोग मैं चलता गया। उसी का परिणाम है मुझे दो हज़ार अठारह, दो हज़ार आठ में टिकट मिला।
टिकट मिली पहली बार।
मेरा कहने का मतलब ये है, जो व्यक्ति ईमानदारी पूर्वक पार्टी के साथ अगर जुड़ा रहता है तो पार्टी ऐसे व्यक्तियों को सम्मान देती है।
आपके राजनीतिक गुरु कौन हैं जिन्हें आप श्रेय देना चाहते हैं राजनीति में इस मुकाम तक पहुंचने के लिए?
मेरे राजनीतिक गुरु शहीद महेंद्र कर्मा जी हैं। वो छात्र राजनीति से ही मुझे यहाँ तक पहुँचाए। 2008 में जो तत्कालीन जो मंत्री थे शंकर सोढ़ी जी, एक दस साल से मंत्री थे Madhya Pradesh शासन में भी और छत्तीसगढ़ शासन में भी, और 2003 में जरूर वो चुनाव हार गए थे। उसके बाद उनकी मतलब बनती थी कि उनको टिकट मिलेगा, मगर 2008 में एक होनहार छात्र जो लगातार पार्टी के लिए काम करता है और छात्र संघ अध्यक्ष उपाध्यक्ष भी रहा है, जो हमेशा कांग्रेस पार्टी के लिए खड़ा रहता है, कांग्रेस की नीतियों के साथ खड़ा रहता है, तो 2008 में शहीद महेंद्र कर्मा जी जो उस समय नेता प्रतिपक्ष थे, उन्होंने पहला टिकट मुझे दिलाने का प्रयास किया और मुझे टिकट भी मिली।
महेंद्र कर्मा जी की वो सीख जो आज भी आपके साथ है, प्रदेश अध्यक्ष आप हैं, वो सीख जो है जिसके दम पर कहें या जिसके आदर्श में वो चीज़ें छुपी हुई हैं, आप जिसको लेकर आगे बढ़ते हैं, वो क्या है?
देखिए, महेंद्र कर्मा जी अपने जवान के पक्के थे, जो इसको करना है मतलब करना है। आज प्रदेश अध्यक्ष के रूप में भी मैं उसको फॉलो करता हूँ कि मुझे अगर कोई काम करना है तो करना है, भले उसमें कई परेशानियां हो, कोई तकलीफ हो, कोई विपदाएं हो, या फिर कोई अच्छा समझे या बुरा समझे, मतलब वो करे। मैं तो हमेशा कहता हूँ, नेता जो शहीद महेंद्र कर्मा जी और एक बीजेपी के नेता हुआ करते थे बलीराम कश्यप जी, तो कहीं ना कहीं वो बस्तर की आवाज़ बनते थे, बस्तर के लिए हमेशा लड़ते थे। तो मैं उनसे बहुत कुछ सीखा, शहीद महेंद्र कर्मा जी से और श्रद्धेय बलीराम कश्यप जी से। उन्होंने अपने जबान के पक्के थे, हमको ये करना है मतलब करना है, उसके सामने वाला दुनिया क्या सोचती है क्या नहीं सोचती उस पे ना जाके जो काम करना है उस पे काम के पक्के और पक्के उनके जबान में पक्के थे। उस मेरे जीवन में भी उनके दिखाए रास्ते आज भी हैं और अपन उस पे एक संगठन की जिम्मेदारी के साथ हम उन कामों को अंजाम देते हैं।
तमाम विपरीत परिस्थितियों के बाद आपने शिक्षा ग्रहण की, बहुत मुश्किल था उस समय पढ़ाई करना और यहाँ तक पहुँचना, कैसे ये सब हुआ, किस तरीके से हुआ?
देखिए, उस समय गांव में स्कूल नहीं, प्रारंभिक जब शिक्षा होती थी तो गांव में बहुत कम लोग पढ़े लिखे। मैं मेरे ख्याल से मैं दूसरे या तीसरा व्यक्ति हूँ गांव से पढ़ लिख कर। छोटा सा गांव है मेरा गांव, जहाँ 300 की जनसंख्या है, वहाँ से पढ़ लिख कर लिखला। तो हम लोग जब देखते थे तो हम लोगों के मन में हमेशा ये भावना थी कि कुछ करने, कुछ कर दिखाने की ललक। मेरी माता जी हमेशा मेरे को प्रोत्साहित करती थी कि आप, वो मेरे को कहती थी कि वो हम लोग जब भाई भाई में हम लोग झगड़ते थे तो बोलते थे कि आप झगड़ो मत, आपको बड़े साहब बनना है। बड़े साहब क्या होता है हमको नहीं पता था कि बड़े साहब क्या होता है।
अच्छा।
तो उन्होंने हमेशा कहते थे कि आप तो बड़े साहब बनोगे, राजा साहब बनोगे, आप खूब बड़े साहब बनोगे।
हम्म।
शायद माता जी के वो वाक्य मेरे आशीर्वाद मतलब मुझे मिलता था, तो उसी का परिणाम है शायद मुझे जो प्रोत्साहित करती थी।
आशीर्वाद है वो, जी जी।
हम लोग पांच भाई और दो बहनों में, जानते उस समय गांव में ये सब सुविधाएं नहीं होती थी, लाइट नहीं था, था उस समय अंगूठा जो लगाते थे गांव में, लाइट की सुविधा नहीं थी, फिर भी जो गांव में लकड़ी जलाकर उसकी वजह से जो समय मिलता था उसमें पढ़ते थे, जो दिन में पढ़ाई होता था उसमें पढ़ते थे। तो कहीं ना कहीं माता जी के जो दिखाए रास्ते, जो जो उनका आशीर्वाद और उनके वाक्य आज भी मेरे ध्यान में आता है कि जो उन्होंने मुझे प्रोत्साहित करते थे कि आप बड़े बनोगे तो शायद उसी का परिणाम है। अपने कर्म के अनुसार हम लोग आगे बढ़ते किए, हमने फल की चिंता नहीं किया, जो जो मुझे जिम्मेदारी मिली उन जिम्मेदारियों को हमने पूरा करने का प्रयास किया, उसी का परिणाम है आज मैं इस प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष के रूप में मैं बागडोर संभाल रहा हूँ।
प्रचार का जो आपका तरीका रहा है वो बड़ा अद्भुत रहा है। साइकिल से प्रचार, घर घर तक प्रचार, लोगों तक पहुंचना, क्या कॉन्सेप्ट था इसके पीछे?
देखिए, उस समय हमारे यहाँ से छत्तीसगढ़ शासन की कद्दावर मंत्री रही है माननीय लता उसेंडी जी, वो दस साल से मंत्री रही हैं। माननीय शंकर सोनी जी को भी उन्होंने भारी मतों से हराया था। तो हमने सोचा कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, क्यों ना हम सदस्यता अभियान के बहाने प्रचार प्रसार के माध्यम से, अगर हम साइकिल में, मैं जाता हूँ साइकिल में तो डोर टू डोर घर घर वह मतलब वह प्रचार प्रसार होगा। इसीलिए साइकिल को कहीं भी रुके तो उस गांव में घर घर पैदल भी चले गए, तो एक अच्छा मतलब वो साइकिल में प्रचार प्रसार करना और जनसंपर्क करना एक अच्छा माध्यम था। उस समय मेरे पास मोटरसाइकिल थी, मगर
कौन सी?
हीरो होंडा से उस समय जो हीरो होंडा जो हंड्रेड जी जी हीरो होंडा थी और कार भी थी, मगर मैं चाहा कि मैं कार में ना जाके मैं मोटरसाइकिल से जाता हूँ, तो मोटरसाइकिल साइकिल से जाता हूँ, तो साइकिल से डोर टू डोर जाके मैंने पूरे विधानसभा लगभग ढाई सौ गाँव में मैंने साइकिल यात्रा की।
हाँ, वो समय बड़ा पॉपुलर गाड़ी थी। हाँ।
लगभग दो से तीन महीने तक गांव में रुकना, गांव में सोना, गांव में खाना, इस ढंग से प्रचार किया। इसीलिए कद्दावर मंत्री जी को मैं वहां से फटकनी दे, देने में सफल हुआ था।
बचपन के वो मित्र जो आज भी आपके साथ हैं, क्योंकि बचपन की जो मित्रता होती है, आप कहीं पर भी पहुंच जाएं, वो मित्र जो है हमेशा याद आते हैं और हमेशा साथ रहते हैं। उनसे जुड़ी कोई बात आपके जहन में हो तो आप हमसे चर्चा
देख, बचपन में बहुत से मित्र थे जो पढ़े लिखे नहीं, आज वो देखकर कहते हैं कि अगर हम लोग पढ़ लिख लेते तो कोई अधिकारी मोहन जैसा बन जाते या कोई अधिकारी बन जाते, तो स्वाभाविक है वो करते।
करें। जी, मोहन जैसा बन जाते हैं। हम्म।
मगर उस समय के कुछ बहुत से मेरे मित्र हैं जो आज भी मतलब हैं और वो हमेशा पछताते। जब भी मैं जाता हूँ, गांव में जाता हूँ या जिले में या दौरे में जाता हूँ, तो याद करते हैं कि हमको आपके जैसे सीखना चाहिए, आप हमेशा हमारे साथ चलने के लिए कहते थे मगर हम लोगों ने नहीं चला, आज जैसा कि वहीं पे हैं, गांव में पड़े हुए हैं, तो आज भी वो याद करते हैं। मगर उस समय जब हम लोग गांव से मिडिल स्कूल जब पढ़ने जाते थे, बंदर बहुत हुआ करते थे रास्ते में। हम लोग बचपना जो शरारत होता था कि बंदरों को पत्थर फेंकना, उनको मारना, तो बहुत से बंदर हम लोगों को पकड़ने दौड़ जाते थे।
हम्म। हम्म हम्म।
तो एक दो बार ऐसी हादसा भी हुआ, हम लोगों को पकड़ लिए तो मैं जमीन में गिर गया और फिर सो गया कि मतलब मैं कुछ, तो बंदर सब मतलब छोड़ के चले गए। तो स्वाभाविक है उस समय जो बचपना का शरारत आज भी याद आता है।
हम्म।
कुछ समय हम लोग हॉस्टल में रहते थे। हॉस्टल में जब हम लोग हायर सेकेंडरी स्कूल पढ़ने जब गए ग्यारहवीं बारहवीं में, उस समय माकड़ी में मैं हॉस्टल में भी रहा कुछ समय।
कौन सा वाले हॉस्टल में? हम्म।
तो उस समय शरारत बहुत करते थे, क्योंकि जब हम लोग ज़्यादा समय तक पढ़ते थे, जो मतलब छात्र जल्दी सो जाते थे तो उनके चेहरे में कुछ कोई मूछ बना देना, कुछ लगा देना, तो बचपन में बहुत शरारत करते थे।
हम्म।
वो बच्चे बच्चे हॉस्टल वार्डन से शिकायत करते थे और उनकी खुद शिकायत करते थे और बोलते थे कि हम आइंदा ऐसा गलती नहीं करेंगे, तो उनसे भी हम लोग माफ़ी भी मांगते थे। बचपन का शरारत स्वाभाविक है, एक अंधा भी रहता है और एक सीख भी हमको मिलती है कि बचपन के शरारत से हम लोगों को एक सीख भी मिलती है, ऐसा नहीं करना चाहिए।
बड़ा आनंद आता है।
तो स्वाभाविक है बचपन में जो किए हुए कार्य आज भी जो अच्छे काम किए तो आज यहाँ तक पहुँचे, जो बचपन के जो जो जिन्होंने जो जो दिया वो नहीं माने तो आज कई लोग बाहर के रास्ते पे हैं।
दंतेश्वरी माता जो है, आराध्य देवी, उनकी 50 किलोमीटर की जो यात्रा है उससे जुड़ी कुछ स्मरण जो है, आपकी यादें जो हैं वो आप हमसे शेयर करें।
देखिए, मैं जब विपक्ष में था, सत्ता पक्ष में था, और तब से मैं लगातार माई जी के दर्शन दंतेवाड़ा गृह ग्राम कोंडागांव से जाता हूँ। लगभग 170 किलोमीटर साढ़े तीन दिन में पूरा करता हूँ।
अच्छा। हम्म।
माता जी का अपार स्नेह मुझे मिलता है मिलता है, क्योंकि विषम परिस्थितियों में भी मुझे जो आशीर्वाद मिला उसी का परिणाम है कि माता जी के आशीर्वाद से मैं इस मुकाम तक पहुंचा हूं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैं विगत पाँच सालों से मतलब मैं पदयात्राओं में किया और आज भी प्रदेश अध्यक्ष के रूप में भी पदयात्रा करता हूँ। एक दिन में लगभग पचपन किलोमीटर लगभग शुरू दिन, सेकंड दिन इक्यावन बावन किलोमीटर, तीसरे दिन पैंतालीस किलोमीटर, चौथे दिन सुबह सुबह मैं सोलह सत्रह किलोमीटर चलता हूँ। तो लगभग 170 किलोमीटर पदयात्रा चलता हूँ। तो हम बस्तर में माई जी का आशीर्वाद हम सबको मिलता है, इसलिए हम लोग हर साल पदयात्रा में जाते हैं।
जी, कितने लोग शामिल होते उस पदयात्रा में?
मेरे साथ लगभग 400 से 500 कोंडागांव से निकलते हैं और बाकी रास्ते में हमारे कार्यकर्ता और बाकी लोग भी जुड़ते जाते हैं, तो लगभग हजारों लोग उस पदयात्रा में शामिल होते हैं। तो माई जी के कृपा बस्तर वासियों को मिलता है और सभी आस्था माई जी के प्रति है। माई जी का दर्शन करने नवरात्रि में जरूर हम लोग पदयात्रा के माध्यम से जाते हैं।
वास्तव में माता दंतेश्वरी का आशीर्वाद किसी को प्राप्त हो जाए, इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। और माँ सब पर कृपा करती हैं, ये सबका विश्वास भी है। आपकी शादी कब हुई, कौन से वर्ष में हुई?
उन्नीस सौ अंठानबे थी।
जी, तो अब जो है आप देखते होंगे कि स्थितियां बदल गई है, मोबाइल का समय आ गया है। अब जो नई नई शादियां होती है उसमें तो मोबाइल में बात हो जाती है। आपके समय में चिट्ठियां का दौर था, चिट्ठियां लिखे हैं आप?
जी। नहीं, चिट्ठियां तो लिखा भी हूँ। <laughs> उस समय मोबाइल था उन्नीस सौ अंठानबे, उसी समय बीएसएनएल का नया नया सिम उन्नीस सौ शायद छियानबे या संतानबे में मोबाइल बीएसएनएल शुरू हुआ, तो उस समय मोबाइल है, तो चिट्ठियां तो लिखी है उस समय।
अच्छा, कोई ऐसी यात्रा जो भाभी जी के साथ आपने की हो?
जी जी, उस समय मैं मैं जब एलआईसी डेवलपमेंट ऑफिसर था तो मैं मलेशिया विदेश की टूर भी किया था और वैष्णो देवी माता जी की भी टूर किया था।
ये जो आपकी यात्रा है बहुत सारे नेताओं को भी सीख देगी कि भाई राजनीति में जाएं, राजनीति करें, लेकिन पत्नी को भी समय दें, घुमाएं, तभी आनंद है जीवन में, तभी आप आगे बढ़ सकते हैं।
जी जी जी।
ये पारिवारिक पृष्ठभूमि जो है आपकी है वो ग्रामीण है, उसके बाद आ, शादी आपकी होती है, कितना सहयोग आपको अपनी पत्नी से मिलता है राजनीति में?
नहीं, बहुत सहयोग मिलता है, बहुत ज़्यादा सहयोग मिलता है। हम लोग परिवार को समय दे नहीं पाते राजनीतिक व्यक्ति होने के कारण, फिर भी उनके मन में ये रहता है कि समय मिलना चाहिए, मगर नहीं मिलता। वो भी समझते हैं कि राजनीतिक व्यक्ति हैं, समय नहीं मिलता। और राजनीति में आने के बाद, जब मैं सर्विस में था तो पूरी समय मिलता था, और राजनीति में आने के बाद समय नहीं दे पाते। फिर भी वो संतुष्ट हैं क्योंकि मेरे पति इतने बड़ी जिम्मेदारी में हैं और जिम्मेदारी के साथ एक बड़ी जिम्मेदारी क्षेत्र के विधायक होते हुए भी एक बड़ी जिम्मेदारी को निर्वहन करते हैं, तो स्वाभाविक है वो समझते हैं कि मतलब समय इनके पास नहीं रहता, क्योंकि क्षेत्र की जनता को भी देखना रहता है और और पूरे प्रदेश को भी संगठन की जिम्मेदारी के रूप में देखना पड़ता है। तो वो समझते हैं उस बात को कि समय हम लोग एडजस्ट कर लेते हैं।
भोजन में क्या पसंद करते हैं, खाने में क्या आपका सबसे प्रिय है?
भोजन में सादा भोजन मेरा रहता है। सादा भोजन में सबसे ज़्यादा जो भाजी आइटम है वो सबसे ज़्यादा को, को पालक भाजी हो या बस्तर की चुनचुनिया भाजी से लेकर सभी भाजी, लाल भाजी से लेकर बस्तर की चरोटा भाजी बोलते हैं।
भाजी में कौन सी भाजी?
बस्तर में एक प्रिय होता है कुलियारी भाजी, जो सीजन में, गर्मी के सीजन में होता है, कुलियारी भाजी बहुत पसंद है।
हम्म हम्म।
उसके साथ सब्जियों में मेरे को करेला सब्जी बहुत पसंद है।
अच्छा,
करेला सब्जी सूखी बन जाए तो बहुत अच्छा पसंद है। तो इनमें मतलब भोजन सादा जो भी मिल जाए मुझे, कोई ऐसा कोई खास भी हाँ।
कोई ऐसा नाश्ता जो आपको अच्छा लगता हो, जो सुबह जरूरी हो और कहीं जा रहे हैं तो ऐसा नाश्ता प्राप्त हो जाए तो वाह वाह क्या कहने।
नहीं नहीं, तो ऐसा नाश्ता मैं तीस सालों से, जब मैं L I C development officer बना उन्नीस सौ छियानबे संतानवे, तब से मैं सुबह खाने का आदत डाला।
हम्म। हम्म।
सुबह सात बजे भी हो, आठ बजे हो, सुबह नाश्ता मैं कभी नहीं करता।
अच्छा।
सुबह भोजन करके निकल गए। आज भी वो ड्यूटी हम लोग सुबह भो, मैं भोजन कर लेता हूँ और भोजन करने के बाद सुबह दिन भर निकल गए।
हम्म।
कब दोपहर का खाना मिलेगा नहीं मिलेगा वो बात की बात है, मगर सुबह भोजन कर लिए तो दिन भर के लिए फुर्सत हो जाता है।
फिल्म कौन सी पसंद है आपको?
अमिताभ बच्चन जी का शोले, बागवान।
अच्छा। कोई शोले का डायलॉग याद हो आपको?
<laughs> बागवान पिक्चर पसंद है, कुली पसंद है, बहुत अच्छा पसंद है।
हम्म। कोई ऐसा डायलॉग जो आपको याद हो अमिताभ बच्चन का, आप फैन है तो?
और म, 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 मदर मदर इंडिया जो वो भी पसंद है।
अभिनेत्री कौन सी पसंद है आपको? हीरोइन जो है।
देखिए उसके बारे में तो मैं कभी पसंद हो नहीं नहीं
नहीं, कोई आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अमिताभ बच्चन पसंद है तो रेखा भी पसंद हो सकती है, कोई भी पसंद हो सकता है। कोई हीरोइन जो आपको अच्छी लगती हो अपने टाइम में,
नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, मैं किसी बारे में ऐसा नहीं सोचा।
कोई नई फिल्म जो आपको अच्छी लगती हो?
नई फिल्म जो जो बागवान थी, नई फिल्म थी उस समय अमिताभ, वो बागवान फिल्म मेरे को बहुत अच्छी, जी हेमा मालिनी जी, जी बहुत अच्छी फिल्म।
हाँ, नहीं तो हाँ, हेमा मालिनी और अमिताभ बच्चन थे उसमें। जी। हर व्यक्ति के जीवन में जो गीत है, जो गाना है, वो बड़ा महत्व रखता है। जब आप संघर्ष के दिनों में रहे होंगे और आप तक कोई गाना जो आपको बहुत अच्छा लगता हो, जो आपके दिल को छू जाता हो।
लता मंगेशकर जी की जो गाना है वो आज भी मेरे को बहुत अच्छा लगता है। ये मेरे वतन के लोगों, जरा आंखों में भर लो पानी, जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी, ये गाना मेरे को बहुत ज़्यादा पसंद है।
वाह वाह। आपके जो राजनीतिक गुरु रहे हैं महेंद्र कर्मा जी, उन्हें एक गीत बहुत पसंद था जो मैं आज अपने दर्शकों को बताना चाहता हूं, जो उन्होंने मुझसे साझा किया था। अजीब दास्तां ये, कहाँ शुरू कहाँ खत्म। तो वैसी ही जीवन की यात्रा को उन्होंने जिया और बहुत कुछ उनसे लोगों ने सीखा, जाना। लेकिन आ, बेबाकी कहें, वो बेबाकी जो कर्मा जी में है वही बेबाकी आप में भी देखने को मिलती है।
जी, गुरु जी का आशीर्वाद, शहीद कर्म महेंद्र कर्मा जी का आशीर्वाद हमेशा मिलता था। वो कहते थे, हम लोग जब स्टूडेंट थे, स्टूडेंट लीडर थे, तो कहते थे अपनी बात बेबाकी से कहिए, भले सामने वाला क्या सोचता है क्या नहीं सोचता वो बात की बात है, अपनी बात कहिए। और अपने बातों को मनवाने के लिए वो हमेशा अपने बातों पर अडिग रहते थे और उनका जो दिखाया हुआ है वो अपन करें। और राजनीति में आने के बाद हमें देखता है जितने भी जिम्मेदारियां मुझे मिली एक संगठन के मुखिया होने के नाते, अब
जी, एक बात मैं और कहना चाहता हूँ कि आपका ये जो कार्यकाल है बड़ा मतलब कहा जाए ऐतिहासिक है, जिसमें आप लगातार चुनाव जीते, जितने उपचुनाव हुए, महापौर नगरीय निकाय के जो चुनाव हुए उसे भी आपने जीता।
इसे कैसे लेते हैं?
एक बड़ी चुनौती थी प्रदेश अध्यक्ष के रूप में, पांच पांच उपचुनाव हमने जीता। अक्सर कहा जाता है शहरों में भारतीय जनता पार्टी का दबदबा रहता है, उस मिथक को भी हमने तोड़ा और चौदह के चौदह नगर निगम जीते, पंचायत चुनाव जीते, नगरीय निकाय चुने और सभी चुनाव जीतने में सफल हुए। तो हमारी सरकार की उपलब्धियों, नीतियों को लेकर हम जनता के बीच गए, उसी का परिणाम है। और हमारे जाबाज कार्यकर्ता साथियों के दम पे हम सभी चुनाव जीतने में सफल हुए। तो एक मेरे कार्यकाल की एक सबसे बड़ी उपलब्धि मैं कह सकता हूँ।
ये थे Mohan Markam जी, जिनके जीवन के बारे में आपने जाना। कितने संघर्षों के बाद पोलिंग बूथ से लेकर प्रदेशाध्यक्ष तक का ये सफर, बीच में बहुत कुछ और, एनसीसी, फिल्म, राजनीति, एलआईसी, तमाम चीजें इनसे जुड़ी रहीं। लेकिन एक बात जो सबसे अच्छी लगी होगी इनकी जो है वो है सादगी। ऐसी सादगी आजकल राजनेताओं में बहुत कम देखने को मिलती है, जो हमने Mohan Markam जी में महसूस किया। Mohan Markam जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद देसी टॉक में।
जी धन्यवाद।